हेलो एवरीवन, मैं farzandAli और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel tax help by Farzand Ali. आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा HRA के बारे में, यानी house rent allowance. House rent allowance का कैलकुलेशन कैसे होता है और कितना एग्जाम्प्ट होता है, मैं आपको इस वीडियो में सब कुछ बताने वाला हूं। तो मैं आपको सबसे पहले बताऊं house rent allowance क्या होता है। House rent allowance एक भत्ता होता है जो कि एम्प्लॉयर अपनी एम्प्लॉय को देता है, जिससे कि वो अपने जो रहने का खर्चा है उसमें से वो दे सके, यानी वो रेंट पे रहता है तो उसमें उस अमाउंट में कुछ रेंट का कुछ दे सके। अगर आपका एम्प्लॉयर आपको रहने के लिए कोई अलाउंस देता है, यानी HRA देता है, और आगे आप उसको रहने के लिए इस्तेमाल करते हैं, यानी रेंट पेड करते हैं, तो उसमें से कुछ अमाउंट आपको डिडक्शन यानी एग्जम्पशन मिल जाती है। यहाँ पर आपको एग्जम्पशन मिलती है अंडर सेक्शन 10 और सब सेक्शन 13A में, ना कि आपको डिडक्शन। डिडक्शन का अलग सिस्टम होता है और एग्जम्पशन अलग चीज होती है। अब मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं आपको कितना अमाउंट की एग्जम्पशन मिलेगी और कितना आपका टैक्सेबल होगा, और इसके साथ साथ ये भी बताऊंगा कि जब किसी को रेंट देते हैं तो पेन नंबर की जरूरत कितने अमाउंट तक है, कितना अमाउंट तक आप अगर अपने मकान मालिक को देंगे तो आपको पेन नंबर की जरूरत नहीं है। और इसके साथ साथ ये भी बताऊंगा कि अगर आप रेंट अपने माँ बाप को देते हैं, जैसे ज्यादातर केसों में ये होता है कि एम्प्लॉय है और वो अपने घर में रहता है और वो घर है माँ बाप का, तो वो माँ बाप के घर में रहने के बाद भी क्या HRA का एग्जम्पशन ले सकता है? तो मैं इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल से बताऊंगा। तो मैं आपको सबसे पहले बता दूं पेरेंट्स के बारे में। अगर आपका कोई पेरेंट्स का घर है तो आप उसका एग्जम्पशन ले सकते हैं, लेकिन उस एग्जम्पशन के लिए आपको प्रूफ दिखाना पड़ेगा कि, कि आपने एक्चुअल में पेड किया है या नहीं किया। अगर आप एक्चुअल में पेड नहीं करते हो तो आपको कोई भी एग्जम्पशन की का डिडक्शन नहीं मिलेगा, कोई भी आपको एग्जम्पशन नहीं मिलेगी। उसके लिए आपको एक जैसे रेंट एग्रीमेंट होता है उस तरह का एक आपको एग्रीमेंट बनाना पड़ेगा। उसमें शो होना चाहिए कि आप कितने रुपए महीना या एनुअल किस तरह से आप पेड करते हैं। तो इसमें आपको जो कैलकुलेशन होती है वो एनुअल बेसिस पर होती है। इसके साथ साथ आपको जो पेमेंट होता है पेमेंट का प्रूफ ही दिखाना होगा। जैसे रिसिप्ट होती है पेमेंट की, वो आपको दिखानी पड़ेगी, रखनी पड़ेगी। इसके साथ साथ वो अमाउंट जो है आपका, या तो अकाउंट से पेड कर रहे हैं आप तो उसकी प्रूफ होनी चाहिए कि आपके अकाउंट से इतना रुपया और इस व्यक्ति को गया है। अब आप देखिए किस तरह से इसका डिडक्शन मिलेगा।
अब मैं आपको हाउस रेंट के बारे में बताता हूँ। House rent allowance is a component of employee salary that may be subject to partial or full tax deduction under section 13A of the Income Tax Act 1961. The calculation of HRA is influenced by several factors which are, यानी इसके अंदर कुछ कंपोनेंट्स होते हैं, उसके हिसाब से ही जो HRA है उसका एग्जेम्पशन होता है, उसका अमाउंट निकाला जाता है, जिसमें सैलरी कितनी है उसकी, HRA अमाउंट कितना है, रेंट कितना पेड करता है और किस सिटी में रहता है वो। अगर वो दिल्ली, बॉम्बे, कैलकाटा और चेन्नई, इन चार सिटी में से किसी एक सिटी में रहता है तो उसको मेट्रोपॉलिटन सिटी कहा जाएगा। इसके अलावा किसी और सिटी में रहता है तो उसको नॉन मेट्रो सिटी कहा जाएगा। तो इसका फॉर्मूला है वो मैं आपको बताऊंगा। इससे पहले मैं आपको बताऊं, अगर कोई रेंट पेड करता है अपने पेरेंट्स को, यानी अपने पेरेंट्स के घर में रहता है, तो क्या उसको ये HRA का एग्जम्पशन मिलेगी? तो उसको मिलेगी, तभी मिलेगी तब वो पेड करे। अगर वो पेड नहीं करता है तो नहीं मिलेगी। उसके लिए यह है कि प्रूफ होना चाहिए, यानी एक एग्रीमेंट होना चाहिए कि भाई इतने रुपए महीना ये इनको देंगे। इसके साथ साथ जो पेमेंट हुआ है उसका भी प्रूफ होना चाहिए, रिसिप्ट होना चाहिए, या आप बैंक के थ्रू पेमेंट हो रही है तो वो बैंक की जो स्टेटमेंट में शो होना चाहिए कि भाई हाँ ये इसको पेमेंट दिया हुआ है। तो वो अपने अगर फादर या पेरेंट्स किसी के मकान में रहता है और वो रेंट पेड करता है तो उसका एग्जेम्पशन मिलेगा। दूसरी बात ये बता दूं मैं आपको कि अगर किसी को हाउस रेंट अलाउंस मिलता है, HRA मिलता है, तो ज़रूरी नहीं है उसको सारा का सारा उसका एग्जाम्प्ट हो, या जितना वो रेंट पेड करता है वो सारा का सारा एग्जाम हो, ऐसा नहीं है। ये फॉर्मूला होता है, उस फॉर्मूले के बेस पर ही उसका जो एग्जेम्पशन का अमाउंट होता है वो निकाला जाता है। मैं आपको ये भी बता दूं, कोई भी एम्प्लॉय एक लाख रुपए से ज़्यादा का रेंट देता है तो उसका जो लैंडलॉर्ड होता है उसका पेन नंबर अपने एम्प्लॉयर को देना मैंडेटरी होता है। अगर वो पेन नंबर नहीं देता है तो एक लाख रुपए से ज़्यादा का उसको उसका एग्जेम्पशन का अमाउंट नहीं मिलेगा। ये भी कुछ लोगों का क्वेश्चन है कि भाई अभी हमारे पास उसकी रिसिप्ट नहीं है तो क्या हम उस महीने का एग्जेम्पशन नहीं ले सकते या ले सकते हैं? तो ये डिपेंड होता है आपके एम्प्लॉयर पर। अगर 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 आपका एम्प्लॉयर मानता है कि हाँ भाई ये भरोसे वाला है, जो अमाउंट है उसका एग्जेम्पशन का वो डिडक्ट कर लेगा, और अगर नहीं है तो वो नहीं करेगा। तो आप पूरे साल की इकट्ठी रसीदें अपने एम्प्लॉयर को भी दे सकते हैं बाद में। अब इसका जो फॉर्मूला है वो इस तरह से है। अगर आप दिल्ली, बॉम्बे, कोलकाता, चेन्नई में रहते हैं तो उसके लिए फॉर्मूला है ये इसमें तीन आइटम होते हैं, actual HRA receive from employer, और नंबर दो है fifty percent of salary, number तीन है actual rent paid minus ten percent of salary, यानी उसने पूरी साल में कितना रेंट पेड किया है उस रेंट पेड अमाउंट में से उसकी जो सैलरी है टोटल साल की, उस सैलरी का दस परसेंट घटाने उसके घटाने के बाद इन तीनों में से जो भी कम अमाउंट होगा वो ही अमाउंट एग्जेम्प्ट होगा। और ये भी बता दूं मैं आपको, सैलरी का जो अमाउंट है उस सैलरी में आपके डियरनेस अलाउंस जोड़े जाएंगे और अगर कोई कमीशन वगैरह है जो फिक्स है वो कमीशन जोड़ी जाएगी उस सैलरी के अमाउंट में। अब दूसरा ये है, देखिए, if living in non metro city, जो मैंने अभी आपको बताया था, अगर आप दिल्ली, बॉम्बे, कोलकाता और चेन्नई के अलावा किसी और शहर में रहते हैं तो उसमें नंबर दो में जो पॉइंट है फिफ्टी परसेंट, तो वहाँ फिफ्टी परसेंट की जगह यहाँ फोर्टी परसेंट हो जाएगा और फॉर्मूला सेम रहेगा, यानी number one actual H R A receive from employer, number दो फोर्टी परसेंट ऑफ सैलरी, यानी सैलरी का चालीस परसेंट अमाउंट लिया जाएगा, और तीसरे नंबर पर एक्चुअल रेंट पेड, जो रेंट पेड किया है उसमें से दस परसेंट का जो सैलरी है वो घटाने के बाद जो अमाउंट आएगा, तो इन तीनों में से जो भी कम होगा उसका एग्जेम्पशन मिलेगा। अब मैं आपको उदाहरण देकर समझा मैं आपको उदाहरण देकर समझाता हूं। Mister X received basic salary per month fifty thousand, तो फिफ्टी थाउजेंड के हिसाब से एक साल में उसको मिलेगा छः लाख रुपए की सैलरी, और ही received H R A of rupees two lakh, यानी वो साल में दो लाख रुपए का एच आर ए रिसीव करता है। और इसके साथ साथ वो हर महीने बीस हजार रुपये का किराया देता है। तो बीस हजार रुपये के किराए के हिसाब से उसने किराया कितना दिया, दो लाख चालीस हजार रुपये का। अब देखिए, इसमें हम पहले कैलकुलेशन करेंगे मेट्रो सिटी में रहने वालों का, और actual H R A receive from employee दो लाख रुपए, उसने दो लाख रुपए का रिसीव किया है एच आर ए। अब ये देखिए फॉर्मूले में number one actual H R A received दो लाख रुपए हो गया, नंबर दो पे फिफ्टी परसेंट ऑफ सैलरी हो गई तीन लाख रुपए की, यानी छः लाख रुपए की उसकी साल की सैलरी मिलती है, तो उसकी आधी हो गई फिफ्टी परसेंट तीन लाख रुपए की। अब नंबर तीन पर है actual rent paid minus ten percent of salary. Actual rent paid कितना किया उसने, बीस हजार रुपये महीना, यानी दो लाख चालीस हजार रुपये, और उसकी टोटल सैलरी है कितनी, छः लाख रुपए की, तो छः लाख रुपए का दस परसेंट हो गया साठ हजार रुपया, तो दो लाख चालीस हजार रुपये में से हम साठ हजार रुपये घटा देंगे तो बचेगा हमारा एक लाख अस्सी हजार रुपये। अब इन तीनों में से सबसे कम अमाउंट कौन सा है? वो अमाउंट है एक लाख अस्सी हजार रुपये। तो उसको एचआरए का एग्जम्पशन कितना मिलेगा? एक लाख अस्सी हजार रुपये का। और टैक्सेबल कितना हो जाएगा उसका? दो लाख रुपए। यानी उसको साल में एचआरए मिलता है दो लाख रुपए का, और एक लाख अस्सी हजार रुपए का उसको कितना क्या हो जाएगा? एग्जम्पशन हो जाएगा, और बीस हजार रुपए उसके सैलरी में जोड़े जाएंगे। अब यहां पर क्या था कि उसको बीस हजार रुपये महीने वो दे रहा था, यानी दो लाख चालीस हजार रुपये का उसने रेंट दिया पूरी साल में, और उसको एग्जम्पशन कितने की मिलेगी? एक लाख अस्सी हजार रुपये की। तो इसमें यह है कि ज़रूरी नहीं है कि आपको सारा का सारा जो भी आपने रेंट पेड किया है वो एग्जेम्प्ट हो। अब दूसरे केस में नॉन मेट्रो सिटी, तो नॉन मेट्रो सिटी में number one actual HRA receive कितना? दो लाख रुपए का, और उसकी सैलरी कितनी है? छह लाख रुपए की। तो उसका फोर्टी परसेंट के हिसाब से हो गई सैलरी दो लाख चालीस हजार रुपए की। और नंबर थ्री पॉइंट है actual rent paid minus ten percent of salary. तो एक्चुअल रेंट पेड कितना किया उसने? दो लाख चालीस हजार रुपये, और टेन परसेंट ऑफ सैलरी कितनी हो गई? साठ हजार रुपये। तो दो लाख चालीस हजार रुपये में से साठ हजार रुपये हम इसमें कम कर देंगे तो एग्जम्पशन अमाउंट हो गया एक लाख अस्सी हजार रुपये का। तो ये सेम, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि यहाँ चालीस परसेंट जो सेकंड पॉइंट है वो सबसे बड़ा अमाउंट है, लेकिन हमें कौन सा लेना है? जो सबसे कम हो, सबसे छोटा अमाउंट हो, वही एग्जम्पशन होगा। तो एक लाख अस्सी हजार रुपये का अमाउंट है, ये सबसे छोटा है, तो इसी की एग्जम्पशन मिलेगी। तो हमारा टैक्सेबल कितना हो जाएगा? सेम बीस हजार रुपये का, यानी दो लाख रुपये में से एक लाख अस्सी हजार रुपये कम हो जाएंगे एग्जम्पशन के, तो बीस हजार रुपये उसको टैक्स देना पड़ेगा बीस हजार रुपये पर। आपको ये समझ आ गया होगा कि एचआरए किस तरह से निकालते हैं। अगर आपको कोई सैलरी मिलेगी तो आप कैलकुलेशन खुद कर सकते हैं अपने एचआरए का, आपको ज़रूरत नहीं है कहीं पर जाने की या किसी आप अपने सीए से या अकाउंटेंट से पूछने की। आप खुद पे खुद अपना जो एचआरए का एग्जम्पशन अमाउंट है वो निकाल सकते हैं। दोस्तों आई होप मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और आपको अगर ये मेरा वीडियो पसंद आया है तो आप मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिएगा और इस वीडियो पर लाइक कीजिएगा। आप हमें कमेंट में लिखकर बताइएगा आगे हम किस टॉपिक पर वीडियो बनाएं, और अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना है तो आप हमें कमेंट में लिखकर क्वेश्चन पूछ सकते हैं। हम कोशिश करेंगे आपके क्वेश्चन के आंसर देने के लिए। साथ में आप एक घंटी का निशान होता है इस तरह का, वो घंटी के निशान पर क्लिक जरूर कीजिएगा। जब आप घंटी के निशान पर क्लिक करेंगे तो मैं उसके बाद कभी भी अपने चैनल पर वीडियो डालूंगा, उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा और आप उस वीडियो को सबसे पहले देख सकते हैं। Thanks for watching this video.